हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी YouTube channel try shopping guide पे। आज हम आपके लिए ब्लू पंक के एस बी ए ट्वेंटी मॉडल का UNBOXING AND REVIEW लाए हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। कुछ इस तरीके से बॉक्स की पैकेजिंग दी गई है। बॉक्स पे ब्लू पंक ब्रांड का नाम दिया गया है, एस बी ए ट्वेंटी मॉडल का नाम है और कंपनी ने इसे स्टैंडलोन साउंड बार नाम से लॉन्च किया है। बॉक्स के ऊपर स्पीकर की स्पेसिफिकेशन मेंशन की गई है। इस मिनी साउंड बार में आपको 2000 एम ए एच की बैटरी मिलेगी। ब्लूटूथ वर्जन 5.0 दिया गया है, टी डब्ल्यू एस फंक्शन दिया गया है, यू एस बी इनपुट का भी सपोर्ट आपको मिलेगा, ऑक्स भी आप लगा सकते हैं और ये मेमोरी कार्ड को भी सपोर्ट करता है। दोस्तों, यहाँ टी डब्ल्यू एस का फंक्शन दिया गया है, इसके ज़रिए आप दो डिवाइस इस स्पीकर के साथ एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं। बॉक्स की दूसरी ओर देखते हैं तो दोस्तों, powerful sound, long play time, multiple input option, T W S function, enjoy इत्यादि लिखा हुआ है। कंपनी की इंफॉर्मेशन भी दी गई है कि इसकी स्थापना 1924 में जर्मनी में हुई थी। दोस्तों, ये ब्रांड जर्मनी की है। तो चलिए दोस्तों, अब हम बॉक्स को ओपन करते हैं। बॉक्स में एक माइक्रो यूएसबी चार्जिंग के लिए केबल मिलती है, एक 3.5 टू 3.5 ऑडियो जैक मिलता है। ये बहुत ही अच्छी बात है कि बॉक्स में ही आपको ये केबल मिलती है। स्पीकर को डैमेज ना हो इसलिए कंपनी ने बहुत ही अच्छी पैकेजिंग करके हमें ये प्रोवाइड किया है। साथ ही एक यूजर गाइड मिल जाती है। अब देखते हैं हमारे मेन डिवाइस को। दोस्तों, एक ब्लैक मैट फिनिश के साथ स्पीकर का डिज़ाइन दिया गया है। स्पीकर का शेप ऑक्टागन डिज़ाइन में मिलता है। स्पीकर के ऊपर ब्लू पंक का लोगो दिया गया है। स्पीकर के ऊपर की साइड मैनुअल की प्रोवाइड की गई है, जिसमें से एक की ऑडियो प्ले और पॉज के लिए दी गई है, एक की वॉल्यूम अप के लिए दी गई है, एक की वॉल्यूम डाउन के लिए, और जिसपे एम लिखा है वो की जब आप म्यूजिक को प्ले करते हैं तब आपको अगर वॉल्यूम को म्यूट करना हो तो सिंगल प्रेस से आप अपने म्यूजिक को म्यूट कर पाएंगे। पीछे की ओर दोस्तों आपको अलग-अलग पोर्ट दिए गए हैं, जिसमें से एक चार्जिंग के लिए है, दूसरा ऑक्स केबल के लिए है, जो आपके मोबाइल के साथ या स्पीकर के साथ डायरेक्ट कनेक्ट करके आप स्पीकर का यूज कर सकते हैं। तीसरा यूएसबी का पोर्ट दिया गया है, जिसमें आप पेन ड्राइव का यूज कर सकते हैं। यूएसबी के पोर्ट के ऊपर मेमोरी कार्ड का स्लॉट दिया गया है, जिससे कि आप अपना मेमोरी का यूज करके आप गाना एंजॉय कर सकें। साथ में स्पीकर का ऑन और ऑफ करने की कीज दी गई है।
इस स्पीकर के आगे की ओर दोनों जगह पे स्पीकर मिल जाएंगे जो कि 16 वाट के हैं और इन स्पीकरों को प्रोटेक्शन के लिए ब्लैक कलर की मैट जाली का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, अब हम इसकी साउंड क्वालिटी के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, स्पीकर के अंदर आपको बहुत ही अच्छा आउटपुट मिल जाएगा। इसके अंदर साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी दी गई है, चाहे वह मिड हो, वह वोकल्स हो या बेस हो, सबको कंपनी ने बहुत ही अच्छा बैलेंस किया हुआ है। जितने ये दिखने में अट्रैक्टिव है, इतना इसका साउंड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा है। स्पीकर के अंदर से आपको वोकल्स बहुत ही क्लियर सुनाई देंगे। अधिकतम कंपनियां बेस ज़्यादा देते हैं तो डायलॉग्स आपको दबे दबे सुनाई देते हैं, वो प्रॉब्लम आपको इसमें नहीं दिखाई देगी। दोस्तों, अब हम इस स्पीकर के कॉन्स के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, ये स्पीकर इतना लाउड नहीं है, थोड़ा और लाउड होता तो अच्छा रहता। दोस्तों, अगर आपको बेस ज़्यादा पसंद है तो ये आपको निराश कर सकता है, पर दोस्तों अगर आपको एक प्रोफेशनल म्यूजिक का एक्सपीरियंस करना है तो ये आप ज़रूर ले सकते हैं। दोस्तों, हमने Zebronix के BLUTOOTH SPEAKER का भी UNBOXING किया हुआ है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, आज का यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.